Hi everyone, welcome to my channel. I am simran sahni। तो ऑल my प्यारे प्यारे भाई बहनों, क्या class 12 english की तैयारी बढ़िया चल रही है आपकी? तो अगर बढ़िया चल रही है तो बढ़िया से प्रिपरेशन करते रहो। अगर नहीं हो रही अच्छे से तैयारी और लग रहा है कुछ नहीं आता है तो जाके simran sahni यूट्यूब चैनल को चेक कर लो। मैंने आपकी दीदी हूं मैं, और मैंने गाइस जितनी भी आप लोगों को प्रिपरेशन करनी है उसके लिए जितनी भी रेलिवेंट वीडियोस है वो अपलोड कर दी हैं। तो जाके प्लीज एक बार अपनी दीदी का चैनल चेक कर लो। वहां पे आपको नोट्स से लेके वीडियो से लेके वन शॉट लेक्चर से लेके लिटरेचर हो, लैंग्वेज हो, एवरीथिंग you will get. ठीक है, तो जाके एक बार चेक कर लेना। अब आज मैं आपको बताने आई हूं आपकी उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जिसको लेकर आपने बनाई है बहुत सारी टेंशन। क्या है वो प्रॉब्लम? वो प्रॉब्लम है आपकी PARALLEL QUESTION या फिर डबल थीम बेस्ड क्वेश्चन, या अगर मेरी लैंग्वेज में बोलो तो ये महा एपिसोड क्वेश्चन, जिसमें इंडिगो के महात्मा गांधी जी और डीप वाटर का जो डगलस है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन बनाए, जिसमें सोफी की मम्मी को आंट जेनिफर के टाइगर, आंट जेनिफर जो टाइगर वाली उनसे मिलवा दिया, जिसमें रैट ट्रैप सेलर को जो है मुकेश से मिला सकते हैं, यानी कि दो चैप्टर के करेक्टर को मिलवा सकते हैं। अब ये क्वेश्चन आपको लग रहे हैं बहुत भयंकर, बट अभी मेरी इस वीडियो को जब आप एंड तक देख लोगे और जो मैं आपको बताऊंगी अगर आपने उसे प्रैक्टिस कर लिया तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आप लिख कर आओगे और पूरे नंबर आपको मिलेंगे। ठीक है, बस एक दो ट्रिक बताऊं, तीन चीज करनी है आपको, तीन चीजें करनी है आपको, तीन ट्रिक्स बताऊंगी और हर क्वेश्चन लिख कर आओगे, सच्ची बता रही हूं आपको ये बात। तो ये तीन चीजें आपको करनी ही करनी है, पूरे नंबर आएंगे, उसके अलावा कोई PARALLEL QUESTION मत पढ़ना। देखो गाइस, मैं तुम्हें दस PARALLEL QUESTION बता दूंगी, ये PARALLEL QUESTION, ये PARALLEL QUESTION, ये PARALLEL QUESTION, तुम रट्टा मार लोगे उसका, क्या उसका कोई फायदा है? या तुम उसे समझ लोगे नहीं, उसका फायदा नहीं है, एग्जाम में ग्यारहवां क्वेश्चन आएगा, एग्जाम में उससे बिल्कुल अलग क्वेश्चन आ सकता है। तो भैया क्या करना चाहिए हमें, दस बारह क्वेश्चन पढ़ने से कुछ नहीं होगा, हमें ऐसा करना है कि कोई भी क्वेश्चन आ जाए, वो ग्यारहवां क्वेश्चन भी अगर आ रहा हो तो आप उसका आंसर बना के लिख पाओ, और वो कैसे होगा, वो मेरी बताई हुई ट्रिक से होगा। तो जो है जितने मेरे भाई बहन डर रहे थे PARALLEL QUESTION से, जरा बता देना नाम के साथ, तुम नहीं डरने वाले हो दस मिनट बाद। अब सुनो भैया, ये PARALLEL QUESTION, double based question, ये भैया महा एपिसोड क्वेश्चन, पता है महा एपिसोड मैंने क्यों कह रही हूँ मैं, काफी सारे भाई बहनों को पता है मेरे, जैसे वो सीरियलों में होता है ना कि भैया वो उसका सैटरडे संडे को महा एपिसोड आता है, दो कहानियों के करेक्टर मिल जाते हैं, ये चल रहा है हमारे boardexam में भी कि भाई दो कहानियों के करेक्टर मिल गए, वाह बढ़िया है। क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी तो बढ़ानी है आपकी बार के boardexam में, आपको क्रिएटिव थिंकिंग बढ़ानी है अपनी। अब क्रिएटिव थिंकिंग बढ़ेगी कैसे, ये मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन का एग्जाम्पल, ठीक है, ये क्वेश्चन का एग्जाम्पल देख के आप बहुत डर गए थे जब आपने सैंपल पेपर में देखा था। अभी इसका सॉल्यूशन बताऊंगी फिर नहीं डरोगे। क्या लिखा है कि जो प्रोज इंडिगो है जो महात्मा गांधी जी वाला चैप्टर है, प्रोज मतलब होता है चैप्टर, तो जो प्रोज इंडिगो है और जो प्रोज डीप वाटर है जिसमें डगलस जी डूब गए थे, उसके बाद उन्हें पानी से बहुत डर लगा, बट उन्होंने उस डर के आगे जीत पाई। उन्होंने कहा डर के नहीं रहना है, जो डर गया वो पता है आप लोगों को। तो इसलिए ये दोनों चैप्टर को इन्होंने कहा है bring out the importance of overcoming fear, डर को आगे जीत करने का इंपॉर्टेंस बताओ। इमेजिन करो तुम एक मोटिवेशनल स्पीकर हो एंड इसकी जो है इंपॉर्टेंस बताओ ओवरकमिंग फियर करने की 120 से 150 वर्ड में, यानी कि एक पैराग्राफ सा बना के लिखो। स्टार्ट करने के लिए आप ऐसे यूज कर सकते हो, आप क्या लिख सकते हो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, और एक कोटेशन लिखी हुई है आपकी बुक में, बड़ी भयंकर सी सैंपल पेपर के सॉल्यूशन में कोटेशन लिखी है। मैं बताती हूँ कौन सी कोटेशन लिखना। क्या हमने डीप वाटर में एक कोटेशन पढ़ी थी या नहीं पढ़ी थी? फियर वाली पढ़ी थी ना, किसकी कोटेशन थी वो? All we have to fear is the fear itself, Roosevelt की कोटेशन थी, उसी से स्टार्ट कर देना। All we have to fear is the fear itself, as Roosevelt said, Mister Douglas understand this. Guys ये बात सुनो मेरी, अब अगर मैं आपको बताऊं, आज से एक दिन पहले मैंने जो है फ्लेमिंगो बुक के और विस्तार्स बुक के वन शॉट में शॉर्ट क्वेश्चन, जो छोटे क्वेश्चन होते हैं ना, 40 वर्ड वाले, 50 वर्ड वाले, वन शॉट क्वेश्चन मैंने हर एक चैप्टर के एक वन शॉट चलाया था लाइव आके। उसमें मैंने आपको कहा था ये बेस क्वेश्चन है, अगर ये पढ़ लिए तो आप पैरेलल भी सॉल्व कर सकते हो, शॉर्ट वाले तो हो ही जाएंगे। अगर आपने वो बेस क्वेश्चन की वीडियो देखी तो वहां पे मैंने ऐसा सेम क्वेश्चन कराया था कि इंपॉर्टेंस बताओ डीप वाटर चैप्टर की, कि कैसे डगलस जी जो है ओवरकम कर फियर कर पाए अपना, तो उससे हमें क्या लेसन मिलता है। वो क्वेश्चन मैं 50 वर्ड का आपको करा चुकी हूं। और जो इंडिगो का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज थी उसी के आगे 10 मिनट बाद शुरू हो गई थी। इंडिगो में मैंने आपको बताया था कि गांधी जी ने क्यों कहा था कि बैटल ऑफ चंपारण हम नहीं जीत सकते जब तक डर बाहर नहीं आएगा, तो उसका भी मैंने आपको पूरा english में आंसर दिखाया था कि गांधी जी ने इसलिए कहा था क्योंकि फार्मर्स को डर लग रहा था पहले ब्रिटिशर्स से। उन्होंने कहा जब तक ये ब्रिटिश लैंडलॉर्ड से डरते रहेंगे हम जीतेंगे नहीं, कोर्ट में जाने का फायदा नहीं होगा, जब डर भगाएंगे तब जाके जीत मिलेगी। और वही हुआ, जब कोर्ट कचहरी के बाहर गांधी जी के लिए सारे फार्मर आके इकट्ठे हो, हो गए, सारे लॉयर्स इकट्ठे हो गए, तो डरे हम लोग नहीं, डरे वो ब्रिटिशर्स और केस को ड्रॉप कर दिया गया। यही दो बातों को, 50 वर्ड का वो आंसर था, 50 वर्ड का ये आंसर था, हो गए 100 वर्ड। इन्हीं दोनों आंसर को अगर आप मिला के ये यस एवरीवन गुड मॉर्निंग, इसमें हो जाएंगे 20 वर्ड पक्के, गुड मॉर्निंग एवरीवन 20 वर्ड तो उनको ब-, पता चली जाएंगे यहां से आपको, और जो है 50 वर्ड का वो आंसर, 50 वर्ड का वो आंसर, हो गया ना आंसर सॉल्व गाइस। तो आप लोग एक बार जाके मेरे कहने पे वो शॉर्ट क्वेश्चंस को जरूर देख लेना। मैंने विस्तास बुक की भी वीडियो डाल दी है, और जो डेरी की इंपॉर्टेंस जो है, डेरी ने क्या सीखा मिस्टर लैम्ब से और वो लेसन हमें क्या सीख दे रहा है, एक एक कोने से क्वेश्चन बना दिया। ये डगलस में मैंने कहा था इनके डर से ऊपर पे क्वेश्चन नहीं आएगा, इनको जो डर लग रहा था। और गांधी जी का दूसरा क्वेश्चन एक ये फार्मर के फियर पे आ सकता है, दूसरा जो गांधी जी ने सोशल बैकग्राउंड को सही करने के लिए वहाँ पे काम करा ना, वहाँ पे जो है हॉस्पिटल के लिए डॉक्टर नहीं थे, वहाँ स्कूल खुलवाए, गांधी जी का कनेक्शन वहाँ मुकेश के और जो वो है ना सीमापुरी वाला साहिब, उनके साथ आ सकता है कि वहाँ पे भी ये ज़रूरत है कि वहाँ पे भी ये सब काम हो, इसका पैरेलल आ सकता है। क्या पता एग्जाम में तुम्हें यही ना दिख जाए कि गांधी जी का वो मुकेश और सीम उससे करवा दे सीमापुरी वाले से। तो क्या है, मैंने आपको लॉस्ट स्प्रिंग चैप्टर में बता दिया है कि सिस्टम को क्या करने की जरूरत है मुकेश को हेल्प करने के लिए, सीमापुरी में क्या करने की जरूरत है और गांधी जी ने क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए थे। सब क्वेश्चन हम अलग अलग कर चुके हैं। एग्जाम में जाके जो क्वेश्चन आएगा बस ज्वाइन कर देना, समझ गए? तो ये ये लंबे लंबे क्वेश्चन पढ़ने से कुछ नहीं मिलेगा आपको। आप हर चैप्टर के कोने कोने से क्वेश्चन कर लो, वो क्वेश्चन मैं आपको करा दूंगी। एग्जाम टाइम में थोड़ा सा दिमाग लगा के आपको उन्हें सॉल्व करना है। अब जो एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन की बात है जिसमें एमसीक्यू आ रहा है, वो मैं आपको नहीं पढ़ा रही हूँ। क्यों नहीं पढ़ा रही हूँ? बहुत अलग से क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, ठीक है। तो वो कब होंगे आपके, जब उसमें भी आपने चैप्टर समझा होगा और मैं आपको वर्ड मीनिंग बताऊंगी, क्योंकि ना उसमें आ रहा है कि कोई आपको वर्ड दे देंगे ऊपर से पहचान के, इसमें से पांच में से एक चुनो, उसके लिए मैं आपको देखो वर्ड मीनिंग करा सकती हूँ, आपको टर्म वन का क्वेश्चन करा दूंगी जो टर्म वन में आए थे। बाकी आप लोग चैप्टर पढ़ो, जितना समझोगे जितना प्रैक्टिस करोगे उतना फायदा मिलेगा। बट ये पैरेलल इसकी मैं पूरी आपको गारंटी के साथ कह रही हूँ, अगर आपने इस तरीके से पढ़ लिया, याद है ना काफी सारे स्टूडेंट्स ने तो देख लिया वो वीडियो फ्लेमिंगो के शॉर्ट क्वेश्चन वाली, मैंने नहीं कराया था, मैंने ये डगलस के डर वाला क्वेश्चन भी कराया था और फार्मर के डर वाला भी। एग्जाम में ये क्वेश्चन आया, तुम डगलस के डर को फार्मर के डर को दोनों को लिख दो और बीच में इसको कनेक्ट कर दो। कनेक्ट करने के लिए लाइन गिवन है हमारे को, वरना हम खुद भी कर देंगे। 120 वर्ड बन गए। तो भाई बहुत सिंपल है। एक दो तीन क्वेश्चन और एग्जांपल देख लेते हैं। ये महा एपिसोड क्वेश्चन किस फॉर्म में आ रहे हैं, कोई कॉन्वर्जेशन के फॉर्म में आ रहे हैं कि भाई आंट जेनिफर को सोफी की मम्मी से बातचीत करा दी, ऐसा भी मैंने क्वेश्चन करवाया था आपको कि आंट जेनिफर बुरा फील कर रही है अपनी लाइफ में, थीम बतानी है। अब इसमें आपको आंट जेनिफर की थीम बतानी होगी। दूसरा आ रहा है थॉट्स लिखो तिशानी दोष की। तिशानी दोष जब वापस आई अंटार्कटिका से तो उनको बड़ी इन्वायरमेंट की चिंता हुई, तो तुम उनका बना के लिख दो एक पैराग्राफ में। मैंने चार क्वेश्चन कराया कल विस्तास बुक की सीरीज में, उन चार क्वेश्चन को इसी में लिख देना। नेक्स्ट ब्लॉग पोस्ट बनाने को कहा है कि एक आर्टिकल टाइप लिख दो, बामा और जितकाला का। कल की विस्तास बुक की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज देख लो, ऐसा ही क्वेश्चन कराया जैसे आपके सैंपल पेपर में आए, बट उसमें वो ऐसी इलेबोरेट सी भाषा नहीं लिखी है, डायरेक्ट पूछा गया कि बच्चे कैसे जो है, जो है प्रोटेस्ट कर सकते हैं, कैसे बच्चे इनजस्टिस सहते हैं, ऐसा रिलेटेड क्वेश्चन कराए। वही क्वेश्चन की लाइन आप किसी भी PARALLEL QUESTION में यूज कर सकते हो। तो एक तरीका है कि आप सारे वो शॉर्ट क्वेश्चन की वीडियो दोनों मस्ट है, आप जाके देख लेना। और दूसरा तरीका है उसके अलावा, और ये सबसे ज़्यादा बेटर है, सबसे पहला आप कोई भी PARALLEL QUESTION तब सॉल्व कर पाओगे जब आपने सभी चैप्टर पढ़े होंगे। अगर अभी भी कोई ऐसा चैप्टर आपने पढ़ा है फिर भी अगर आपको लग रहा है कोई डाउट्स आ रहे हैं, guys go to my channel, मैंने हर चैप्टर पढ़ा रखा है, पहली वाली वीडियो से पढ़ना है, पहली वाली वीडियो से पढ़ना बेहतरीन है। अभी जो वन शॉट चलाए हैं उनसे पढ़ लो, अलग अलग वीडियो जो है उनसे पढ़ लो, किसी से भी पढ़ लो, पहले चैप्टर समझ लो। मैंने हिंदी में पूरा चैप्टर समझाया है, सिर्फ एनसीईआरटी को रीड करके आपको नहीं बता दिया है। एनसीईआरटी आरटी को समझाया, क्योंकि क्रिटिकल थिंकिंग ही हमें बिल्ड करनी है, तो क्रिटिकल थिंकिंग के हिसाब से मैंने चैप्टर पढ़ा दिया। अब जाके चैप्टर पढ़ लो, कोई भी 15 से 20 मिनट से ऊपर कोई चैप्टर नहीं है। I know time is very useful for you, तो 15 से 20 मिनट में सभी चैप्टर गिवन है। जो पोएट एंड पैनकेक 1 घंटे का बनाया था ना, वो भी 20 मिनट का अपलोड हो चुका है, वो देख लेना, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, हर चैप्टर की थीम एंड उसकी समरी। अब आप PARALLEL QUESTION कैसे सॉल्व कर पाओगे, सिर्फ पैरेलल नहीं, अगर आप चाहते हो कि एग्जाम में कोई भी शॉर्ट क्वेश्चन सॉल्व कर पाओ या कोई भी जो है आप PARALLEL QUESTION सॉल्व कर पाओ, तो एक काम कर लेना आज। वो क्या करना है आपको, आपको हर चैप्टर की एक समरी सी बना के लिख लेनी है। 10 से 15 लाइन के अंदर हर चैप्टर की समरी लिख लो। लास्ट लेसन वाला फ्रेंच भ-, जो है वो बच्चा जो था फ्रांस, उसको स्कूल जाने में लेट हो रही थी, डरा हुआ था क्योंकि पार्टिसिपल्स नहीं करे थे। ये बात जो मैं आपको हिंदी में बोल रही हूँ, english में सोच के लिखो। अगर गाइज आज नहीं लिखोगे ना तो एग्जाम वाले दिन पर भी नहीं लिख पाओगे। डोंट गेट स्केयर, नहीं लिख पाओगे, गलती होंगी, गलती होगी तभी सीखोगे। एक पेपर निकाल कर लाओ और प्लीज सारे के सारे लेसन्स की समरी जो है वो लिखो आप लोग, ठीक है। लिखो सभी लेसन्स की समरी। आप जो है किसी मदद ले सकते हो, जो मैं पीछे नोट्स चलाती हूँ, जो मैंने इंस्टाग्राम पे नोट्स अपलोड करे हैं, गाइस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम की आईडी की लिंक गिवन है, मैंने सारे नोट्स अपलोड कर दिए हैं। मैंने कम्युनिटी पे भी नोट्स अपलोड करे, आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके चेक कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे तो पूरे सिलेबस के notes, important question, everything is there, वहाँ से लेना चाहो वहाँ से ले सकते हो, कम्युनिटी से लेना चाहो कम्युनिटी से ले सकते हो। आप लोगों को हर चैप्टर की समरी, ये मत कहना दीदी हमसे नहीं होगा, फिर एग्जाम में कौन लिखेगा, आंसर फॉर्म कौन करेगा, आपने ही करना है ना। वो जो आप कहते हो ना आंसर कैसे लिखे खुद से बना के, उसका रिप्लाई भी मेरा यही है, हर चैप्टर की समरी english में खुद से बना के लिख लो हर आंसर। जब समरी तुमने लिख दी तो उसी वाली समरी में से तो क्वेश्चन आएगा, तो फिर कौन नहीं लिख पाएगा। उसके बाद आपको जो चैप्टर की थीम है, जैसे लास्ट लेसन की थीम है कि हमें लिंग्विस्टिक शॉविनिज्म है एक लास्ट लेसन की थीम, कि कैसे जो जर्मन्स थे उन्होंने अपना कल्चर और उन लोगों की लैंग्वेज भी छीननी चाहिए, इतना डोमिनेट करते। दूसरी थीम है लास्ट लेसन की कि कैसे हम अपनी लर्निंग को प्रोकास्टिनेट करते हैं, हम जो चीज़ें टाइम पे करनी चाहिए वो नहीं करते। लॉस्ट स्प्रिंग चैप्टर की थम जो है थीम क्या थी, लॉस्ट स्प्रिंग चैप्टर की थीम थी जो बच्चों का बचपन उनसे छिन जाता है, ठीक है। डीप वाटर की थीम क्या है, डर के आगे जीत है। रैट ट्रैप की थीम क्या है कि अगर आप अच्छा काम करोगे तो सामने वाले की अच्छा ही बाहर निकाल के ला सकते हो। इंडिगो की थीम क्या है, वही कि डर के आगे जीत है। पोएट्स एंड पैनकेक्स की थीम, इंटरव्यू की थीम, अपनी इंटरव्यू पे वो आ सकता है क्वेश्चन आपका टाइम मैनेजमेंट वाला, मैं अभी कराऊँगी वो क्वेश्चन भी आपको, पर आप लोग एक बार थीम लिख लो, एक बार समरी लिख लो और एक कैरेक्टर स्केचेस लिख लो। ये तीन चीजें, एक कॉपी बना लो गाइस, एक कॉपी ले आओ, ठीक है, एक पुरानी कॉपी है, जो भी कॉपी, english की कॉपी निकालो, फ्रेश पेज से लास्ट लेसन समरी लिखो, बनाओ समरी, लास्ट लेसन की थीम लिखो थीम, और लास्ट लेसन के दोनों करेक्टर के करेक्टर स्केच। अगर ये तीन चीजें आपने कर ली, आप एग्जाम में हर क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे, PARALLEL QUESTION हर एक सॉल्व कर पाओगे, शॉर्ट क्वेश्चन हर एक सॉल्व कर पाओगे। जब आप इतनी रिटन प्रैक्टिस कर लोगे, तुम्हें क्यों लगता है तुम आंसर बना के लिखोगे, क्योंकि आप रिटन प्रैक्टिस ही नहीं करते हो।
अगर ये रिटन प्रैक्टिस कर ली और जो शॉर्ट क्वेश्चन वीडियो अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डालो, ये वीडियो देखते सार वो दोनों शॉर्ट क्वेश्चन जो है अपनी टिप्स पे कर लेना। मैंने फ्लेमिंगो के और विस्तास के ऐसे भयंकर इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन कराए हैं, वो बेस क्वेश्चन है, बेस डायरेक्ट वैसे एग्जाम में नहीं आएंगे, बट उनसे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। वो वाले क्वेश्चन नहीं आने के एग्जाम में, बट उसमें जो मैंने आपको कंटेंट बताया है, जो उसमें बातें लिखी है, जैसे डगलस का फियर वाला मैं बता चुकी हूँ, महात्मा गांधी का जो फियर वाला ओवरकम लिखा है बता चुकी हूँ, तिशानी दोज ने जो सोच के वापस आके लिखा वैसा एक क्वेश्चन मैं करा चुकी हूँ, बस क्वेश्चन की लैंग्वेज अलग है, अंदर का आंसर तो आपको पता होगा वो one shot video lecture attend करके। तो Vistas flamingo question answer one shot, short question one shot जाके देख लीजिए। जिन्होंने नहीं देखा था दोबारा, जिन्होंने देख लिया था वो भी दोबारा देख लो, क्योंकि अब तुम्हारा माइंडसेट अलग होगा, अब तुम्हें पता होगा यही क्वेश्चन पैरेलल बनाने में हेल्प कराएंगे। दूसरी चीज, एक कॉपी लेकर आओ, कॉपी पे लिखो लास्ट लेसन से लेके हर चैप्टर की समरी, और लिखो अपना थीम हर चैप्टर का, और लिखो हर चैप्टर का character sketch. You will be prepared. Poem के साथ भी ये करना है, पोएम की समरी, पोएम की जो है वो क्या कहेंगे उसे सेंट्रल आइडिया, वही थीम की जगह सेंट्रल आइडिया कह देते हैं, और पोएम के पोइटिक डिवाइसेस, पोइटिक डिवाइसेस पे एक्सट्रैक्ट बेस्ड एमसीक्यू में क्वेश्चन भरे पड़े होंगे, सॉल्व कर पाओगे आप अगर आप लिख कर रखोगे उन्हें। तो ये काम कर लीजिए। मैं चलती हूँ, bye bye, take care, best of luck. हर एक PARALLEL QUESTION आप सॉल्व कर पाओगे अगर आप एक कॉपी में समरी, थीम, कैरेक्टर स्केच लिखोगे और आंसर फॉर्मेशन सीख लोगे। तो मैं चलती हूँ, bye bye, take care, best of luck. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। मेरे चैनल को आके चेक करते रहना, क्योंकि आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोस मैं अपलोड करती रहूंगी for your english preparation. And guys, मेरे प्यारे प्यारे भाई बहनों, जैसे कि मैं आपकी दीदी हूँ, तो आप प्लीज़ मुझे बता सकते हो कि अभी भी अगर आपको कोई क्वेरीज है, कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, आपको कोई study material, you need anything, you need some help related to your studies, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। I will solve your query. तो चलो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, आई टैब चेक कर लेना, one shot video lecture, flamingo के विस्तास के क्वेश्चन आंसर सब गिवन है, पोएट, पोएम्स, पोएम सारी पढ़ा दी मैंने, एक घंटे में सारी पोएम पढ़ा दिया गाइस। ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करो, जाके सारी पोएम्स पढ़ लो और पोएम के जो है वो जो सेंट्रल आइडिया वो लिख लो, सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। सारा कुछ मैंने आज नहीं अपलोड कर रही हूँ, मैं कुछ मैंने आज से तीन दिन पहले सब अपलोड कर दिया है, सो that आज के दिन आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो, आप जिस वीडियो ओपन करोगे और पढ़ना शुरू कर दोगे। तो मैं चलती हूँ, bye bye, take care, best of luck, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।